मानव जीवन में ध्यान की कितनी भूमिका रहती है, क्या भूमिका है? मानव जीवन में ध्यान की बहुत बड़ी भूमिका है। बाह्य जीवन में और आंतरिक जीवन में मनुष्य के अलावा और प्राणियों में ध्यान की अपनी प्राकृतिक व्यवस्था है। प्रकृति के तहत अपने घर घोंसला को, आहार को, जीवन निर्वाह की चीज़ों को ख्याल कर लेते हैं। मनुष्य में विशेष व्यवस्था है और इसमें मनन और वाणी, विचार, विवेक की बड़ी बड़ी विलक्षणता है। ध्यान से सभी दिशाओं में बहुत ही सरलता से हम सफलता की ओर बढ़ जाते हैं। इसीलिए सदियों से या कहिए सदा से ध्यान पर जोर दिया गया है। जहाँ तक आध्यात्म इतिहास है ग्रंथों में, वहाँ से देखा जाता है तो योग ध्यान पर सर्वाधिक चर्चा है। हमारी भारतीय परंपरा में जो ध्यान और योग की बात है वो कपिल जी महाराज से देखा जाता है ग्रंथों में जो सांख्य दर्शन था वो तो लुप्त हो गया था। उसी में के कुछ सूत्र उनकी परंपरा के संतों ने जाना, ख्याल किया और फिर लिखा योग दर्शन के नाम से। तो वो बहुत पुराना है। फिर पतंजलि ने उसे विधिवत और आगे बढ़ाया। तो ये चर्चा चलती ही रही, साधक गण उसका लाभ लेते रहे और उसमें कुछ भटकाव की जगहें रही। योग साधना के नाम पर बहुत भटकाव भी हुआ। साधना के नाम पर, ध्यान योग के नाम पर जैसे उनको निर्देश मिला, जैसे साधक हुए वैसे करने लगे। विशेष रहस्य न समझ करके ऊपरी ऊपरी मोटा मोटी बातों में पढ़ करके समय बिताते रहे, गहराई तक ना पहुँचे। इससे ना अध्यात्म लाभ ले पाए, ना व्यवहार का ही लाभ ले पाए। जबकि योग ध्यान जीवन में दोनों उन्नतियों के लिए बाहर भीतर बहुत ज़रूरी है, एक संबल है, आधार है। इसके बिना तो जीवन अधूरा है। तभी तो खाने पीने और विषयों में पढ़ करके ही पूरी ज़िंदगी बीत जाती है। और ये सिलसिला अनादि से चलता रहा। जीव अपने बंधनों को काट ना सका, दुखों से निवृत्त न हो सका, अपने आप को न जान सका, क्योंकि इसके महत्व को न समझा। समाज में देखा कि लोग ऐसे ध्यान करके, योग करके, धर्म कर्म में लग करके भी बहुत दुखी हैं, भटके हुए हैं, अंधविश्वास में फंसे हैं, कोई व्यवहारिक और पारमार्थिक स्तर में उन्नति नहीं दिखाई पड़ती है। ये देखने में भी आता है। आज तो और लोग धर्म कर्म की हंसी उड़ाते हैं, क्योंकि लोग इतना भटकाव में हैं। <clears throat> छोटों को देखें, बड़ों को देखें, बड़े-बड़े धर्म गुरु लोग धर्म के नाम पर केवल खिलवाड़ है।
समाज उसी में उलझा है, फंसा है और चिढ़ा भी है। देख करके ये हालत, क्योंकि ऊपरी ऊपरी बातों को ले करके उसे लोग भाग दौड़ कर रहे हैं। योग के नाम पर, धर्म के नाम पर, दान के नाम पर, सेवा के नाम पर विवेक विचार पूर्ण नहीं है, ध्यान पूर्ण नहीं है। ध्यान के माध्यम से हमारे महापुरुष, आप बुद्ध को देखिए, महावीर स्वामी को देखिए, इन लोगों ने तो ध्यान पर इतना जोर दिया कि अपनी पुरानी, अपनी पूरी परंपरा को ध्यान के माध्यम से बदलने की चेष्टा किया। स्वामी महावीर की जीवन को देखें, वो तो ध्यान में मग्न है, अपने बाहरी जीवन को भी कभी-कभी ख्याल नहीं करते हैं। इतना ध्यान में मग्न हो गए कि वे बाहर कुछ उनको और पर्दा रखने की जरूरत ही नहीं पड़ी। tathagat Buddh जहाँ देखो, जितनी भी मूर्तियाँ देखे होंगे सब ध्यानस्थ मूर्तियाँ देखते होंगे। तो ध्यान करते तो रहे, लेकिन इतना बड़ा समाज कैसे तैयार हो गया? केवल आंख मूंद के बैठने से नहीं। ध्यान करके फिर समाज को चेताने जगाने की बात भी कहे, उपदेश भी किए, पूरा जीवन ध्यान में ही हो गया। ध्यानार्थी ध्यान करके फिर व्यवहार में उसको सफल बनाते हैं। तो मन की शांति के लिए, इंद्रियों को संयमन के लिए तो लाभ तो है ही। चित्त की एकाग्रता ध्यान से ही होती है और चित्त की एकाग्रता ही ध्यान कहलाती है। मन की जो वृत्तियां हैं बनती हैं, जैसे एक वृत्त बना लो, एक बड़ा सा गोला बना लो। गोला में जहाँ से देखेंगे कि बीच में एक बिंदु है, एक गोला प्रकार होता है, सुई होती है उसमें। सुई जहाँ रखते हैं वो केंद्र हुआ, और पेंसिल जहाँ चलती है वो वृत्त हो गया, परिधि।
परिधि और केंद्र के बीच में बहुत छोटे छोटे गोले हैं, खाली जगह है, उसमें बहुत वृत्त हैं, बिंदु बिंदु बना लो। एक बिंदु केंद्र हुआ, खास बीच का भाग, और किनारे जो लकीर है वो परिधि हो गई। बीच में बहुत सारे वृत्त हैं, छोटे छोटे बिंदु हैं, वो मन है। भीतर आत्मा है, बाहर ये संसार है। इसके भीतर मन है, मन ही भरा है, गंदा है। अब इसे ठीक करना है। हम क्या करते हैं कि परिधि में ही नाचते हैं संसार में, मन को ठीक करने का काम ही नहीं करते हैं। जो मन, जो आत्मा के नज़दीक है वो सब गंदा ही है, कीचड़ ही है। अब परिधि में हम दौड़ लगा रहे हैं, उसको ठीक ठाक कर रहे हैं। ये संसार का व्यवहार, तमाम जो उपलब्धियां हैं, ये सब परिधि है। आत्मा केंद्र है, उसको ध्यान के माध्यम से वहाँ तक पहुँचा जाता है। बीच के जितने जैसे जैसे हम केंद्र के पास पहुँचें, आत्मा के पास तक पहुँचें, तो बीच का जो रास्ता है बड़ा बीहड़ है, मन उसी में भटक रहा है, गंदा बना हुआ है, उलझा हुआ है, उसे ठीक करना है, उन सारी वृत्तियों को ठीक करना है। तो व्यवहार और आत्मा के बीच में जो काम करना है वो मन है। मन कुछ भी नहीं है, लेकिन मन सब कुछ हो जाता है। जड़ और चेतन, ये दो चीज़ें हैं। शरीर जड़ है, आत्मा चेतन है। उसके कई नाम हैं, आत्मा कहो, चेतन कहो, जीव कहो, परमात्मा कहो, बहुत सारे नाम, अच्छे अच्छे जितने आध्यात्मिक नाम हैं, ईश्वर परमात्मा, ये सब जीव के ही नाम हैं। आध्यात्मिक शब्द है, ये अच्छे अच्छे नाम दे दिए जाते हैं। और ऐसे ही नरक और स्वर्ग है, ये भी नाम है। दुख को नरक कहते हैं, सुख को स्वर्ग कहते हैं। जो बाहरी और आध्यात्मिक जो सुख है उसे स्वर्ग कहते हैं। बाहरी और भीतरी जो दुख है, विपत्तियां हैं, उसे नरक कहते हैं।
अपने को भूल करके जो बाहर हम दौड़ रहे हैं, झेल रहे हैं, उपलब्धि प्राप्त कर रहे हैं, उसी में फंसे हैं, चिंता करते हैं बहुत सारी निरर्थक चीज़ों में, तो मानो नरक में फंसे हैं। दुख है, पीड़ा है, बंधन है, उससे हम मुक्ति चाहते हैं। जीव उससे हटता है, भागता है, कोशिश करता है, खोजता है, लेकिन इतना भटका हुआ है कुछ पता ही नहीं चलता है। जैसे बहुत सारा सूत हो, कहाँ फंसा है, कितनी गांठें हैं, कुछ समझ में ही नहीं आता है, उलझा रहता है इतना ज़्यादा। तो मन अनादिकाल से इतना उलझ गया है कि सुलझाने के लिए कुछ दिखाई ही नहीं देता है कैसे सुलझाएं, लेकिन सुलझ तो जाता है। तो ध्यान की ये प्रक्रिया सुलझाना ही है। विधिवत विशेष ढंग से मन को देखना पड़ता है, मन क्या है, कैसे है, कैसे हमको भटकाता है, कैसे इसमें पीड़ा बनती है, कैसे गंदगी आती है, कैसे गंदगी जाती है, विशेष ढंग से देखते हैं। किसी के संरक्षण में, सभा में, सत्संग में, निर्देश में जब हम रहते हैं तो समझ में बातें आती जाती हैं। ऐसे अकेले में समझ में नहीं आती है और उलझन बढ़ती है, निरर्थक लगता है। कोई काम करने चलो तो साहस तो नहीं हो जाता है। खेत काटने जाएं किसान, एक एकड़ खेत है, धान गेहूं काटना है, तो जब हंसिया चलाते हैं औजार, तो कोई गिनती करता है कितनी हंसिया में कटेगा खेत? चलाते रहते हैं, चलाते रहते हैं, दिनों दिन चलाते रहते हैं और फिर खेत समाप्त हो जाते हैं, पूरा इलाका साफ हो जाता है। तो ऐसे ही जब हम ध्यान और परमार्थ की ओर आगे बढ़ते हैं तो बड़ी उलझनें दिखाई देती हैं, क्योंकि ये काम किया नहीं गए, गया कभी, अनादि से ये काम पड़ा रहा, दुख में जीव पीड़ित रहा, दुख भोगता रहा, बंधनों में बंधा रहा, कोई गिनती नहीं किया कितने बंधन इस पर बंध गए, कितनी रस्सियां जकड़ गईं।
कभी ख्याल ही नहीं किया, वो समझा ही नहीं कि मैं दलदल में फंसा हूं, इससे निकलना भी चाहिए मुझे। चाहता तो था सुख, स्वतंत्रता, लेकिन क्या, क्यों, कैसे, कभी सोचा ही नहीं। भागता रहा, जैसा देखा दुनिया वालों को, पीछे चल पड़ा, पीछे चल पड़ा। कभी अकेले होने के लिए, कभी सही चीज़ खोजने के लिए प्रयास ही नहीं किया। खोजा होता तो आज तक कब के दुख समाप्त हो गया होता। भटकता रहा, भटकता रहा, लेकिन चांस तो उसे मिलते रहे। जब जब मानव जीवन में आया तब तक अपने को स्वतंत्र बना सकता था, मुक्त हो सकता था, पूर्ण सुखी हो सकता था, लेकिन ये काम नहीं कर पाया। फिर दुख में पड़ता रहा, फिर दुख में पड़ता रहा, बंधनों में भटकता रहा। ये सिलसिला कब से चलता है इसको नहीं कहा जा सकता। कोई उसके लिए तिथि, तारीख, समय नहीं बताया जा सकता। यही कहा जा सकता है कि सदा से, अनादि से ये जीव बंधनों में भटकता आया। अब छूटने के लिए फिर ये उपाय ध्यान के माध्यम से, ध्यान से देखो कि मैं क्या हूं, मुझे कौन सा दुख सता रहा है, क्या चीज़ है, बंधन कैसे हैं, दुख क्यों है, कैसे है, कितना है, दुख का उपाय भी है कुछ छूटने के लिए। तो पता चलता है, जैसे भी आप देखना चालू करेंगे तो पाएंगे कि हाँ, दुख का कारण भी है, दुख का समाधान भी है, निवारण भी हो सकता है। खोजना चालू करें तो, तो तब तो हम ये नहीं कर पाए। तो ध्यान के माध्यम से हम खोजते हैं, पता चलते हैं। ध्यान के माध्यम से अपने विवेक को भी जगाते हैं कि जीव अजर अमर अविनाशी, इसके अंदर इतनी शक्तियां हैं, ये मानव तन मिला है, इतनी बढ़िया जिंदगी है, मानुष तन ये कितना दुर्लभ जीवन है। इसी की विशेषता सदा से संत साधक जन गाते रहे कि बड़े भाग मानुष तन पावा, लेकिन भाग्य से जीवन पा करके भी कुछ कर ना पाए तो दुर्भाग्य ही तो हुआ।
दुर्भाग्य से जीवन पा करके भोगते रहे दुखों को, विषयों को। मलिन मन, गंदा मन पड़ा रहा, उलझा हुआ मन पड़ा रहा, कभी सुलझाने की चेष्टा ही नहीं किए। आज फिर ये अवसर मिला है शुद्ध मानव जीवन। तो इसमें हम बाहर भीतर दोनों से पूर्ण सुखी हो सकते हैं, जीवन को शुद्ध बना सकते हैं। उसके लिए सत्संग संत गुरु आधार हैं। संत गुरु आधार और न रक्षक कोई किते। संत सहायक जीव के संत ही पार लगाए, औरन से या होए नहीं जो भ्रम भूल भगाए। जीव के सहायक संत जन हैं, गुरुजन हैं। संत और गुरु जो बीतराग संत हैं, रहनी संपन्न हैं, बोधवान हैं, ऐसे गुरु संतों के पास जा करके, नज़दीक में रह करके, उनके अनुशासन में चल करके, दिशा निर्देश प्राप्त करके जीवन की गुत्थी को सुलझाया जा सकता है, जीवन को पवित्र बनाया जा सकता है, जीवन की उद्देश्य के को पूरा किया जा सकता है। बीतराग कहते हैं जिनके जीवन से मोह, शोक, राग, द्वेष समाप्त हो चुके हैं, बीत गए हैं, उन्हें बीत राग कहते हैं। राग और द्वेष, दुख बीत गया है, समाप्त हो चुका है, उन्हें बीतराग संत कहते हैं। ऐसे बीतराग रहनी संपन्न पुरुषों के पास रह करके, जा करके और श्रद्धा से ध्यान करके, कहा भी गया है बीतराग विषयम पुरुषम व चित्तम, बीतराग विषयम व चित्तम, बीतराग पुरुष का ध्यान करने से विषय वासनाएं समाप्त होती हैं, चित्त शुद्ध होता है। ध्यान इसीलिए गुरुजनों को ध्यान करने के लिए कहा जाता है। बड़ा बड़ा सरल, क्योंकि श्रद्धा होती है। गुरुजनों में, संतों में, पवित्र आत्माओं में श्रद्धा होती है, साधकों के अंदर, भक्तों के अंदर, तो बहुत जल्दी मन एकाग्र हो जाता है। मन श्रद्धा से भरा रहता है पहले से, और बैठते ही शरीर एकाग्र हुआ और फिर ध्यान किए, मेरे गुरुदेव की बड़ी कृपा है, कितनी महान कृपा है, उनके आदेश निर्देश और उनके चरण को पा करके, शरण में आकर के कितना जीवन धन्य हो गया। और उनके उपकारों को ख्याल करें, मात्र उनके चित्र को सामने ले लें, वे इस तरह बैठे हैं हमारे सामने सौम्य ढंग से, शांत ढंग से, और मानो उनके मस्तिष्क चित्त का वाइब्रेशन चल रहा है, कंपन हो रहा है, हमारे तक पहुंच रहा है। अब हमारे में कोई दोष दुर्गुण नहीं है, शांत मन, जैसा वो शुद्ध निर्विकार भाव से शांत बैठे हैं, वैसे ही मेरा भी मन शांत, श्रद्धा से भरा हुआ, पवित्रता से भरा हुआ, भावों से भरा हुआ मन है। कोई दुख नहीं, कोई परेशानी नहीं, कोई पीड़ा नहीं, एकदम शांत दुख रहित जीवन है। कितना आनंद से भर जाता है मन। तो ऐसे महान पवित्र आत्माओं का ख्याल करने से मन से वासनाएं निकल जाती हैं, मन पवित्र हो जाता है, मन से कुचिंतन समाप्त हो जाते हैं, निरर्थक चिंतन समाप्त हो जाते हैं, मन सरल, सहज, निर्ग्रंथ और निर्मल हो जाता है। तो ये बढ़िया आधार है, एक संबल है, ऐसा कर सकते हैं और साधकगण ऐसा करते हैं, ये अच्छा है। लेकिन इससे हमें और ऊपर उठना पड़ता है। विवेकवान साधक फिर इससे ऊपर उठते हैं, अपने को देखते हैं, मैं हूँ, मैं अजर अमर आत्मा अविनाशी नित्य नित्य हूँ, मैं कभी समाप्त नहीं हो जाता हूँ। तो इस तरह से इन भावों में रमे रहने से मन पवित्र हो जाता है। तो ध्यान से मन बलवान होता है, मन एकाग्र होता है। ध्यान के माध्यम से स्मरण शक्ति भी बढ़ती है। कोई साधक हो, विद्यार्थी हो, अथवा व्यवहारिक क्षेत्र में कोई बिजनेस करता हो, व्यापार करता हो, सबको अच्छे स्मरण की जरूरत है ना मानव जीवन में। व्यवहार और परमार्थ में रहने के लिए, आगे बढ़ने के लिए एकाग्रता से स्मरण शक्ति आती है। जब मन चारों तरफ बिखरा हुआ रहता है, एकाग्रता रहती ही नहीं है, तो वहाँ पर विस्मरण की संभावना तो है ही, भूलता रहेगा क्योंकि मन चंचल है और वहाँ पर भूल तो जाने की बात रहेगी।
अभी कुछ है, अभी कुछ है, थोड़ी थोड़ी दूर देर में बदलता रहता है मन, चित्त इधर उधर है, बिखरा हुआ है। इसके लिए एकाग्रता, ध्यान चाहिए। कोई विद्यार्थी पढ़ता है, मन बिखेरे है चारों तरफ, तमाम मित्रों में, बातों में, किस्से कहानियों में, नाना प्रकार के चित्रों में मन उलझा है, कैसे बात ख्याल रहेगी, फेल हो जाएगा, कुछ याद नहीं होगा। और जो एकाग्र मन से व्यवहार को समेट करके केंद्रित करता है अपने उद्देश्य की तरफ, नहीं मैं विद्यार्थी हूँ, मुझे इन विषयों को अच्छी तरह से याद रखना चाहिए, तो इतना मन एकाग्र हो जाता है और स्मरण शक्ति इतनी बढ़िया हो जाती है कि एक बार भी देख लेता है, पढ़ लेता है, सुन लेता है तो याद हो जाता है उसे। इसमें जो जितना पारंगत हो जाता है ध्यान में, एकाग्रता में, उसे अच्छी उन्नति होती है, अपनी दिशा में बहुत जल्दी सफल हो जाता है। तो स्मरण शक्ति भी बढ़िया होती है ध्यान से। ध्यान से शरीर में स्वास्थ्य लाभ भी मिलता है। आप ध्यान से सब काम करते हैं, असावधानी नहीं करते हैं, मन चंचल नहीं करते हैं, शरीर भी स्वस्थ रहता है, खून का अच्छा नस नाड़ियों में वहन होता है, खून संचालित रहता है, शुद्ध रहता है, कहीं उसमें ग्रंथि नहीं बनती है और कहीं रक्त वाहिनियों में रिसाव नहीं होता है अलग से, कहीं रुकावट नहीं आती है। तो जो भी गतिविधि है शरीर की, मन के आधार पर ज़्यादा है। मन में जरा सा विचलन, दुख, परेशानी, तनाव आया तो वहीं पर खून गड़बड़ हो जाता है, उसका जो स्वाभाविकपन है नष्ट होने लगता है, शुद्धता है अशुद्धता में बदलाव होने लगता है, बीपी हाई हो जाता है, लो हो जाता है, गांठें बनती हैं, हृदय गति गड़बड़ हो जाती है। तो ये गलत मन के कारण ही, चंचल मन के कारण ही, मन में विकारी होने के कारण ही ऐसा होता है। अपनी ऊपरी भाग त्वचा में भी रोग आते हैं, क्योंकि भीतर से खून गड़बड़ हुआ, रक्त चाप गड़बड़ हुआ, तो ऊपर की चमड़ी में भी गड़बड़ी आती है। मन मस्तिष्क में भी, दिमाग भी काम नहीं करता है, उलझन बढ़ती है।
ना बोलने के लिए, ना पढ़ने के लिए, ना ध्यान करने के लिए, ना काम करने के लिए ऐसा मन में आता है। सुस्त आदमी शांत आलस्य से भर जाता है, उलझन से भर जाता है। तो ये सब मन की चंचलता और विकार के कारण है। मन को स्थिर कर दिया गया शांत ध्यान के माध्यम से। अब हम ध्यान से एकाग्र हैं, शांत चित्त से हैं, सरल सहज हो गए हैं, कोई तनाव नहीं है, सहजता से काम कर रहे हैं, सहजता से बोल रहे हैं, प्रेम कर रहे हैं, न क्रोध है, न काम है, न लोभ है, न मोह है, सहज व्यवहार में काम कर रहे हैं, तन भी स्वस्थ रहेगा। ऐसे लोगों को आप देखते होंगे, काफ़ी लोग स्वस्थ रहते हैं। ज़्यादा ज्ञान विचार तो नहीं है, लेकिन मन उनका थोड़ा से सहज है। वो क्रोधी नहीं है, लोभी नहीं है, मोही नहीं है, ज़्यादा चंचल नहीं है, उठाव पटक नहीं कर रहे हैं, सीधे साधे हैं, शरीर से भी ठीक है, वो काफ़ी बलिष्ठ हैं, रोग रहित हैं। और जो विवेक से ऐसा करते हैं, संयम का जीवन जीते हैं, तो वो जाग रहे हैं, जागृत लोग हैं, अपनी जागृति से शरीर को स्वस्थ बनाए रखे हैं, निर्विकार भाव से। तो शरीर के लिए भी बहुत बड़ा लाभ होता है ध्यान से। रक्त शुद्धि के लिए भी ध्यान बहुत कारगर औषधि है। रोज के स्मरण के लिए, कार्य व्यवहार के लिए, पढ़ाई लिखाई के लिए, बिजनेस के लिए, सबके लिए ध्यान बहुत अच्छी चीज़ है। उसके लिए 24 घंटा में ज्ञानी पुरुष एक बार दो बार ही कहते हैं, थोड़े समय के लिए सारे काम को छोड़ दीजिए, व्यवहार के काम को ढीला कर दीजिए, बैठ जाइए एकांत कमरे में, एकांत जगह में, वन में, बाग में, नदी के किनारे, कहीं भी जहाँ भी आपको लगे कि यहाँ वातावरण शांत है और मंद सुगंध हवा है, हवा प्रकाश है, बाधा रहित जगह है, वहाँ पर बैठें, कोलाहल ना हो, सीधे बैठें और ध्यान में बैठें, मन को शांत कर दें। थोड़ी देर के लिए सब तरफ से समेट करके मन को एकाग्र कर लें, बड़ा विश्राम मिलेगा, तन को भी मन को भी। भूल जाएं दुनिया को, मोई मेरा कोई नहीं, मैं किसी का नहीं, संसार में कुछ भी नहीं मेरा है, मैं केवल मैं हूँ। इस तरह से अपने आप में आने की चेष्टा करें।
चारों तरफ से भागता हुआ ये मन बहुत उलझ जाता है, थक जाता है। तो उसको आराम करने की जगह केवल ध्यान है, ध्यान। जैसे बाहर से आदमी दिन भर का थका मांदा परेशान कार्य व्यवहार में जब अपने बिस्तर पर आके सो जाता है, सारी थकान मिट जाती है, एक नई ऊर्जा लेकर के सुबह उठता है। ऐसे ही रात दिन ये मन भाग रहा है, जागृत अवस्था में क्या क्या करता रहता है, यहाँ तक कि सोते समय भी सपने में भागता है मन, तो छुट्टी ही नहीं पाता है, बहुत थक जाता है, उलझ जाता है। तो ध्यान एक जागृत अवस्था का एक साधन है, व्यवस्था है। ध्यान में बैठे, मैं मन को विश्राम देने के लिए, आराम करने के लिए, अपनी सारी शक्ति को आगे बढ़ाने के लिए, बलवान बनाने के लिए ध्यान का काम कर रहा हूँ। तो बैठें शांत, निस्तब्ध और निःशब्द हो जाएं, अपने आप में केंद्रित करें मन को, मैं हूँ बस, मैं ही तो ख्याल करने वाला हूँ, ध्यान करने वाला हूँ, सबको जानने समझने वाला हूँ। सब कुछ को बाहर भूल जाएंगे तो केवल मैं रहूँगा। ख्याल करने वाला, जानने वाला, समझने वाला तो रहेगा कहीं, कहाँ चला जाएगा। मैं शांत हूँ, ये कौन जानता है? मैं ही तो जानता हूँ। मेरा मन शांत है, ये कौन जानता है? अनुभव कौन करता है? मैं ही तो करता हूँ। ये आत्मा है, जीव है, यही तो परमात्मा है। तो उस समय केवल मैं रहता हूँ, अपने शरीर का भी ज़्यादा ख्याल नहीं करता हूँ। शरीर बैठा है, शांत है, बस। कोई वहाँ पर बहुत भूख प्यास थकान को भी बहुत ख्याल नहीं कर रहा हूँ। शांत मन, एकाग्र मन, अपने आप को मैं हूँ, बस इतना ये भाव बना रहे। मैं अजर अमर अविनाशी, मेरे में कोई दुख कोई समस्या नहीं। ये ध्यान अवस्था का अनुभव है और इसको सबको चाहिए कि इस अनुभव तक पहुँचें और इसका लाभ लें, आनंदित होवें। थोड़ी देर ये कर करके करके और ताकत, शक्ति, एनर्जी इकट्ठा कर लें। फिर देखेंगे कि ये ध्यान दिन भर के कार्य व्यवहार को बड़ा स्वस्थ, कारगर ढंग से संपन्न करेगा, कोई बाधा आने नहीं देगा, क्योंकि हमने ध्यान कर लिए, सुबह से संकल्प कर लिए और बस वो मन, सुलझा हुआ मन दिन भर के कार्य में अच्छी गतिविधि लाएगा और फिर सफल होगा। फिर दिन भर के कार्य व्यवहार को जरा सोने के पहले ध्यान कर लें, एक गहरी नज़र डाल लें, और देखेंगे कि ठीक ठाक रहा। आनंद का अनुभव करें, मुस्कुराते हुए फिर नींद में चले जाएं, बढ़िया नींद आएगी और सपने भी इधर उधर के नहीं होंगे, मन शांत रहेगा। सपने भी होंगे तो प्रसन्नता देने वाले, खुश करने वाले, आनंद देने वाले सपने होंगे, सरल सहज होंगे और फिर अच्छी नींद आएगी। सुबह जब जगेंगे तो मन मक्खन रहेगा, सरल सहज रहेगा, प्रसन्नता से, ऊर्जा से भरा हुआ रहेगा। तो इस तरह से हमारी ये दिनचर्या हो जाएगी। रोज ध्यान करें और रोज खुश रहें, आगे आगे का जीवन खुश बनाते जाएं। वर्तमान में बस हर समय ध्यानस्थ रहें। सुबह का एक घंटे का, आधा घंटे का, डेढ़ घंटे का जो भी आप ध्यान करेंगे वो आगे के लिए आपको बहुत कुछ देने वाला है, जीवन को मजबूत बनाने वाला है और तन मन को स्वस्थ बनाने वाला है। तो ध्यान हम करके देखें तो अनजाने में कहीं ध्यान करते रहे और कितना हम आगे बढ़ते रहे। जब जानबूझ करके ध्यान करेंगे तो कितना नहीं फल मिलेगा हमें, बहुत फल मिलेगा और बहुत जीवन अच्छा होगा। इसलिए ध्यान की तरफ बढ़ें। ध्यान हमें तन मन से मजबूत करने वाला है। ध्यान से व्यवहार हमारा अच्छा होता है। ध्यान से ही बुराइयां निकलती हैं जीवन की। ध्यान से जब खाएंगे तो क्या गलत चीज़ खाएंगे? खान पान हमारा शुद्ध हो जाता है जब ध्यान करते हैं। कोई गंदी चीज़ हम नहीं लेते हैं, कोई निरर्थक चीज़ नहीं लेते हैं, कोई नुकसानदेह नहीं ले सकते हैं। ध्यान ये हमें सिखाता है कि शुद्ध साफ खाओ पियो और संतुलित खाओ, सुपाच्य खाओ, स्वल्प खाओ, ज़्यादा ना खाओ। ध्यान रहेगा तो ज़्यादा कैसे खाएंगे, गंदी चीज़ कैसे खाएंगे, अशुद्ध चीज़ कैसे खाएंगे? ध्यान नहीं करते हैं इसीलिए ज़्यादा खाते हैं, गंदी चीज़ खाते हैं, निरर्थक खाते हैं और स्वास्थ्य को बर्बाद करते हैं, मन को गंदा करते हैं, पाप करते हैं। इसलिए ध्यान करें, वहाँ भी ध्यान, ध्यान से देखें, ध्यान से उसको प्रसाद मान करके, शरीर के लिए दवा मान मान करके खाएं। शुद्ध हो, स्वल्प हो और सुपाच्य हो। बस कितना कीमती भोजन है, कैसा है, कितना महंगा आया है, ये सब नहीं, बस अपनी कमाई का हो, शुद्ध हो, सुपाच्य हो, थोड़ा काम चलाऊ ले ले, जितने में स्वास्थ्य अच्छा रहे, वो अपने शरीर के लिए आप जिम्मेदार हैं, कोई दूसरा नहीं। इसलिए स्वयं हम अपने शरीर के डॉक्टर बने और मन के डॉक्टर बने। तन को खूब कमाएं और मन को खूब कमाएं। तन की कमाई है, ध्यान करें। और इसके लिए दो भागों में हम समझते हैं। तन में एक्सरसाइज करके, खान पान ठीक करके शरीर को मजबूत और जो है स्वस्थ बनाया जा सकता है। मन को भी जब कमाएंगे, मन में ध्यान करें, ग्रंथ पढ़ें, सत्संग करें, सावधान रहें, मन में कोई विकार ना आ जाए, तो मन स्वस्थ, तन स्वस्थ दोनों, तो दोनों की कमाई किया जाता है। देखो, खेत की कमाई लोग करते हैं तो इतना जुताई, इतना पाटा चलाते हैं, इतना खाद पास देते हैं कि खेत एकदम उर्वरा से भर जाता है। और फिर जो भी बीज बोते हैं, खेती लहलहाती है। कहते हैं खेत इतना मजबूत था, इतना हम कमाए थे कि देखो आज खेती। तो खेत की कमाई लोग करते हैं। ऐसे ही अपने बाल बच्चों में जो लोग कमाई करते हैं, उनके बाल बच्चे संस्कारी होते हैं, मजबूत होते हैं और पद प्रतिष्ठित होते हैं, सुखी धनी होते हैं। बच्चों में खूब कमाई की ऐसे माता पिता। जहाँ जो कमाई करते हैं उसका लाभ तो दिखाई देता है ना। ऐसे ही हम अपने तन मन को कमाएं। शरीर के लिए एक्सरसाइज, व्यायाम, कसरत, घूमना, टहलना, सावधानी खान पान की, शरीर को स्वस्थ बनाए रखें। नहीं तो शरीर पर ध्यान नहीं देंगे, कमाई नहीं करेंगे, आलसी बनेंगे, निकम्मे बनेंगे और विकारी बनाते रहेंगे तो तन रोगी हो जाएगा, कमज़ोर हो जाएगा। तो इससे न व्यवहार बने न बनेगा, न परमार्थ बनेगा, क्योंकि शरीर से ही व्यवहार परमार्थ दोनों का काम करते हैं। काम देता है, बहुत काम की चीज़ है ये मानव तन। साधन है, एक अच्छी अच्छा साधन है। साधन से ही तो काम किया जाता है, साधन ही खराब हो जाए। देखो, इसमें विचार करने की साधन है। तन के साथ मन जुड़ा है तो मन में विचार शक्ति है, विवेक शक्ति है, ये बड़ी बड़ी शक्तियां हैं तन मन में। इस शक्ति को जागृत किए बिना निरर्थक हो जाता है, सारी शक्तियां गायब हो जाती हैं। जैसे दूध में घी होता है, दूध को निकालने के लिए हम प्रक्रिया नहीं करेंगे, उसको बाहर लाने के लिए जो भी प्रक्रिया है, दूध को पकाने की, जमाने की, मथने की और फिर तपाने की, ये काम नहीं करेंगे तो घी निकल नहीं सकता है। क्या होगा? दूध भी नष्ट हो जाएगा, घी भी नष्ट हो जाएगा। और फिर नष्ट हुए दूध में घी निकल नहीं सकता है, उसे खाया नहीं जा सकता है, किसी उपयोग का नहीं होता है। ऐसे ही मानव जीवन बहुत शक्तिशाली ये साधन मिला है हमें। इसमें क्या नहीं हो सकता है, क्या होता है ये बात नहीं जानना है, पूछना है। क्या नहीं हो सकता है अर्थात सब कुछ मानव जीवन में हम पा सकते हैं, हो सकता है, बन सकते हैं, किया जा सकता है। बस हम प्रयास करें, क्रियान्वित करने के लिए हम आगे कदम बढ़ाएं तो तन मन से हम व्यवहार परमार्थ में आगे बढ़ सकते हैं। तो इसी तन को हम स्वस्थ क्यों ना करें, अच्छा क्यों ना बनाएं। अब अच्छा बना करके उद्देश्य की पूर्ति की तरफ बढ़ना है ना। जीवन का सबसे बड़ा उद्देश्य है मन को निर्मल बनाना, सुखी बनाना, शांत बनाना। जीवन का लक्ष्य है हमें बंधनों से छुट्टी मिल जाए, मुक्त हो जाएं हम। इसी के लिए तो सारा साधन धर्म व्यवहार है। जो कुछ आदमी व्यवहार में भी करता है तो उसके पीछे यही है कि मैं सुखी हो जाऊं, चाहे वो कमाई धमाई हो, पढ़ाई लिखाई हो, कोई भी चीज़ की प्राप्ति हो, उसके पीछे यही है कि मैं सुखी हो जाऊं। उसके पीछे सुख जुड़ा हुआ है। अब ना हो बात अलग है, उल्टा हो सकता है, नहीं भी हो सकता है, लेकिन पीछे राज तो यही है। मन तो यही चाहता है कि ये काम कर रहा हूं, वो चाहे कोई पाप का काम ही क्यों ना हो, चोरी कोई करता है तो उसके पीछे तो यही है कि मैं सुखी हो जाऊं कमा करके, चोरी करके। कोई भी हत्या पाप करता है उसके पीछे यही राज है, उसके मन में यही है कि मैं सुखी हो जाऊं, लेकिन वो उल्टा कार्य है, विपरीत दिशा है, पाप है, हत्या है। उससे और बढ़ जाता है, ये समझ नहीं है उसके अंदर, दुख बढ़ जाता है, पाप बढ़ जाता है, बंधन मजबूत हो जाते हैं। इसको पता ही नहीं है, विवेक नहीं है, विचार नहीं है, दया नहीं है, धर्म नहीं है, सोच अच्छी नहीं है, तो विपरीत दिशा में वो भागा चला जा रहा है। लेकिन मन से माने है कि मैं सुख की तरफ जा रहा हूँ, तो केवल मान लेने से ऐसा नहीं हो जाता है, जानना भी पड़ता है। जाना नहीं, बूझा नहीं, समुझ किया नहीं गौन, अंधे को अंधा मिला राह बतावे कौन।
जाना नहीं, समझा नहीं, बूझा नहीं तो कैसे काम बनेगा? जानने की ज़रूरत होती है। लोग मान लेते हैं, आज तक मान मान करके हम बंधन में पड़े हैं। मान मान बंधन तर आवा, निज कर्तव्य में आप बंधावा। मान मान करके ही बंधन बना लिए और अपने ही कर्तव्यों में हम इतना फंस गए, इतना बंधन बना लिए, इतना दुख बना लिए, दोष देते हैं दूसरे का, ईश्वर का, परमात्मा का, भगवान का, किसी और का। ये हमारी और बहुत बड़ी गलती हो जाती है। आदत बन चुकी है केवल शिकायत करने की, दोष देने की। अमुक के कारण हम दुखी हैं, अमुक के कारण दुखी हैं, अमुक भगवान ने दुख दिया, अमुक भूत प्रेत शैतान ने हमको दुख दिया। कुछ नहीं, हमारा मन रूपी शैतान ने हमें दुख दिया है। ये गंदा मन, ये मूर्ख मन, ये शैतान मन, ये पापी मन हमें दुख दिया है। उसे ठीक करने के लिए ध्यान करें, गुरुजनों की बातों को ध्यान करें और ध्यान से जीवन में आचरण करें। ध्यान करें कि पाप क्यों हो रहा है, ध्यान करें कि पुण्य की तरफ हम आगे बढ़ें और इसको हम दूर कर सकते हैं। ध्यान करके ये शक्ति, एनर्जी इकट्ठा करें। तो ध्यान के माध्यम से हम व्यवहार और परमार्थ में आगे बढ़ सकते हैं। ध्यान के माध्यम से हम जीवन को सुखी बना सकते हैं, निर्मल बना सकते हैं और मुक्ति तक पहुंचा सकते हैं। मोह को छोड़ सकते हैं, क्रोध को दूर कर सकते हैं, लोभ को जीवन से हम भगा सकते हैं ध्यान के माध्यम से। इसलिए ध्यान, ध्यान चारों तरफ जीवन के चौदिस उन्नति के लिए ध्यान की जरूरत है। चलते फिरते, उठते बैठते, खाते बोलते चालते ध्यान। ये थोड़े समय का बेसिक ध्यान हमारे जीवन के उन्नति के लिए ये टॉनिक है, दवा है। इसलिए हम ध्यान से सारा काम करेंगे। जब एक घंटा विशेष ध्यान हम करने बैठें और लगातार इसका अभ्यास करें, अपने को जानें कि मैं इस पचड़े से अलग हूँ और मेरा ये काम नहीं है, मैं तो भूल बस दुख में पड़ जाता हूँ, किसी गंदी आदत में पड़ जाता हूँ, मैं शुद्ध बुद्ध निर्मल हूँ। बस अपने मन को मैं शुद्ध कर लूँ, निर्मल कर लूँ। आत्मा तो निर्मल है ही। जब आत्मा के साथ मन भी निर्मल हो जाता है तो कुछ करना बाकी नहीं रह जाता है।
तो हम इस ऊंचाई तक पहुँचें उसके पहले खान पान को ध्यान देकर करें, बोली भाषा को ठीक करें, उठना बैठना ठीक करें। युक्ताहार विहारस्य युक्त चेष्टस्य कर्मसु। गीताकार कहते हैं हमारा आहार और विहार युक्त पूर्वक होना चाहिए, सावधानी पूर्वक होना चाहिए, युक्ति, क्योंकि युक्त युक्त चला संसारा, निश्चय कहा न मानो हमारा। युक्ति से सब काम बन जाते हैं, युक्ति से मुक्ति। तो संतों ने जो रास्ता बताया ये युक्ति ही है। युक्ति से बंधन कट जाते हैं, दोष दुर्गुण छूट जाते हैं। युक्ति नहीं है तो छोटा सा बंधन, छोटी सी आदत भी जीवन से हटाए नहीं हटती है, गले की वो हड्डी बन जाती है, फांसी बन जाती है। छोटी सी आदत भी नहीं छूटती है, तो बड़ी आदत कैसे छूटेगी? तो इसलिए ध्यान दे करके ये काम करना है, मेहनत करना है ध्यान का। तो संतों गुरुजनों के द्वारा जो हम सीखते हैं और जीवन के उद्देश्य की पूर्ति के लिए जो करते हैं, ये महान कार्य है। इस कार्य को छोटा ना समझें। एक जीवन का सबसे बड़ा कार्य, जीवन के सुधार का कार्य, शांति और मुक्ति का कार्य है। तो सबको ध्यान की तरफ आगे बढ़ना है, व्यवहार परमार्थ की शुद्धि के लिए कार्य करते रहना है। अहं शुद्ध चैतन्य ज्ञान स्वरूपम
अहं शुद्ध चैतन्य ज्ञानस्वरूपम्।
अजराहम अमराहम अखंडम अनुपम।
अजराहम् अमराहम् अखण्डम् अनुपम्।
अब शांति से थोड़ा से ध्यान करें। शांत शरीर को भी शांत, हिले डोले नहीं हाथ पैर, आंख मुंदी हुई हो, आंख को सहज ढंग से बंद रखेंगे, दबा करके बहुत नहीं। जब बाहर का दृश्य समाप्त होता है तो भीतर मन देखता है। आंखें खोलते खोले रहो तो बाहर दिखता है, मन बाहर भागता है ज़्यादा। आंख मूंद लेने पर भीतर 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 वो मन देखता है। भीतर अपने को देखो, मन क्या कर रहा है, मन की हरकत को समझो और उसे रोकने का प्रयास। शांत। भीतर महसूस करना है कि मेरा मन अच्छा कर रहा है, मेरा मन शांत है अभी, मेरा मन शांत है।
समय पूरा हुआ। नियमों में सब लोग बंधे रहेंगे। अभी का कार्यक्रम ये प्रथम सत्र पहले दिन का समाप्त हुआ।
परम पूज्य श्री साहेब जी, बुद्ध मंगलमय पूजनीय संत समाज, Dhyan Shivir का यह पहला दिन है। ध्यान कैसे किया जाए, ध्यान करने से क्या लाभ होता है। सुबह के सत्र में पूज्य श्री साहेब जी के बहुत सुंदर विचार श्रवण किए। ध्यान कैसे लगता है? जैसे गन्ना सभी खेत में नहीं उत्पन्न होता, जैसे कपास हर खेत में, धान हर खेत में नहीं तैयार होता है, इसी प्रकार ध्यान हर परिस्थिति में नहीं लगता है। जैसे गन्ना बोने के लिए एक भूमिका होती है, तभी गन्ना तैयार होता है। बिना तैयारी के कोई चीज़ होता नहीं है। ऐसे ही ध्यान बिना किसी तैयारी के ध्यान लगता नहीं है। हमें अपने इन सभी व्यवहारों को जब तक हम सजगता पूर्वक नहीं अपनाएंगे तब तक कोई भी कार्य की सिद्धि नहीं हो सकती है। ध्यान करने के लिए पहले हमारे व्यवहार को, मन तथा इंद्रियों को जब तक हम सावधानी से नहीं इनका उपयोग करेंगे तब तक ध्यान नहीं लग सकता है। मन हमारा सब समय चंचल बना रहता है।
हम सोचते हैं कि अमुक चीज़ मिल जाए, ये दृश्य ऐसे देख लें और उसको पा लें, ऐसी चीज़ खा लें। ये मन हमारा रात दिन विषयों को का ही चिंतन करता रहता है। ये अनादिकाल से हमारा मन विषयों के रास्ते में दौड़ता रहता है। और वो विषय हमारे क्या होते हैं? बाहर के पांचों ज्ञानेंद्रियों के ये विषय हमें रात दिन दौड़ाते रहते हैं। चाहे जितनी ये चीज़ें हमारे लिए बड़ी सुखद लगती हों, लेकिन इनमें सुख कहीं है नहीं। सब तरफ से मन को समेटना पड़ेगा। हमारे पास पांच ज्ञानेंद्रियां हैं, मन है और बुद्धि है। जब तक हम इनको पहचानेंगे नहीं अच्छे ढंग से, तब तक हमारा मन रात दिन विषयों में भटकता रहेगा। बीतराग विषयम व चित्तम। बीतराग जिनका राग मिट गया हो, ऐसे साधकों, संतों, ज्ञानियों को अपने चित्त का आलंब बनाना ये साधक का काम है। मन हमारा बाहर सब समय कुछ ना कुछ सोचता रहता है और और आधार बनाता रहता है। और बाहर जब तक आधार हम बनाते रहेंगे तब तक हम अपने आप में नहीं टिक पाएंगे। यदा पंचावतिष्ठन्ते ज्ञानानि मनसा सह बुद्धिश्च न विचेष्टति तामाहु परमां गतिम। ये उपनिषद का मंत्र है एक, ये सीधा साधना का ये विषय है। यदा पंचावतिष्ठन्ते, जब अवतिष्ठित पांच ज्ञानेंद्रियां, सबके पास ये पांच ज्ञानेंद्रियां हैं, और मनसा सह, मन के सहित, बुद्धिश्च और बुद्धि भी, न विचेष्टति चंचल नहीं होती हैं, तब तामाहु उसे कहते हैं परमाम गतिम, परम गति। सीधा सा वचन है। जब पांचों ज्ञानेंद्रियां मन के सहित बुद्धि भी चंचल नहीं होती हैं, तब इसे परम गति कहते हैं।
जितना हम मन को स्वच्छ करेंगे, हम बाहर विषयों को, मन तथा इंद्रियों को चंचल बनाते रहेंगे, तब तक साधना नहीं हमारी हो पाएगी। अपने आप को लौटाते रहें बाहर से, विषयों से। ये मन का दौड़ना, मन का भटकना ही तो हमारी चंचलता है। चाहे जितना बाहर की चीज़ें हमें मिल जाएं, लेकिन उन बाहर से पा पा करके कहीं तृप्ति नहीं मिलती है। दृश्यों से कहीं भी जी भरता नहीं है। आज जिसको हम चाहते हैं कि ये बड़ा सुखद है, बड़ा प्यारा है, और फिर वैसे ही रह जाता है, जैसे कि तैसे वो चीज़ें छूट जाती हैं। और जिनके लिए मन लालायित रहता है और वो फिर फीका लगने लगता है। इसलिए मन को बहुत दृश्यों में रमाने से कभी शांति नहीं मिलती है। दृष्टा की ओर चलें, दृश्य और दृष्टा। दृश्य बाहर है, दृष्टा मैं स्वयं हूँ, और दृष्टा में ठहरने से शांति मिलती है। मेरा जो स्वरूप है वो देखने वाला है, देखी जाने वाली चीज़ नहीं, देखने वाला। और रात दिन हम इन दृश्यों में ही रात दिन लगे रहते हैं। बाहर विषयों से लौट करके अपनी तरफ आवें, अंतर्मुख होवें। जगत तजि मनुआ जाहु घरे। सदगुरु विशाल साहब ने कहा है, हे मन, जगत को छोड़ करके अपने घर को चलो। अपना घर कहाँ है? हम मानते हैं हमारा घर मंझनपुर में है, इलाहाबाद में है, Kaushambi में है। बाहर बाहर हम अपना घर मानते हैं, लेकिन वो घर नहीं है। अगर वो घर है तो सदैव हमारा वो साथ बना रहे, लेकिन साथ कहाँ रहता है? देखते देखते जो आज प्यारे हैं उससे भी अच्छा घर कहीं लगता है, तो इसको छोड़ दिया जाता है। तो ये बाहर के माने हुए घर कोई हमारा अस्थाई रूप से नहीं रहता, छूट जाता है, बदल जाता है समय के साथ में। लेकिन जो मेरा अपना स्वरूप है, मेरा निज तत्व है, वो छूटने वाला नहीं है। बचपन में मैं अपने आप का एहसास कर रहा था, जवानी में कर रहा था, आज कर रहा हूँ, बुढ़ापे में भी वही अपने आप का एहसास मुझे होता है। इसलिए बाहर दृश्यों से लौटें। दृश्य कभी भी हमें शांति नहीं देते हैं, शांति अपने आप में मिलती है। इसलिए जग जगत से, दृश्यों से पूरी तरह से अपने आप को समेटते चलो, समेटते चलो। आत्मावलोकन करें, अपने आप को देखते चलें, देखें, उठते बैठते, खाते पीते, लोगों से मिलते जुलते, व्यवहार करते, अपने आप पर सजगता होनी चाहिए। अपने को जब हम भूलते हैं तभी हमारा मन विषयों में आकर्षित होता है, दृश्य प्यारे लगने लगते हैं, शरीर सुखदाई लगने लगता है, धन, घर, परिवार आदि में ये मन आनंद खोजने लगता है। लेकिन यहाँ आनंद है नहीं। आनंद होता तो सब समय आनंद आना चाहिए। अगर शरीर में, अपने शरीर में आनंद है तो सब समय आनंद आना चाहिए, लेकिन नहीं आता। एक समय यही बहुत अच्छा लगता है, प्यारा लगता है, सुखदाई लगता है, दूसरे क्षण सुखदाई नहीं रह जाता, दर्द लगने लगता है, अपना चेहरा ही अनसुहाता लगने लगता है। और चेहरा में कौन सी सुंदरता है? खाल में सुंदरता है कि रक्त में सुंदरता है कि बाल में सुंदरता है? कहाँ सुंदरता है? ये सब माना हुआ है, भ्रम से है। इसलिए साहब ने कहा, भूल मिटे गुरु मिले पारखी, पारख दे लखाई, कहाँ ही Kabir भूल की औषध, पारख सबकी भाई। भूल से सारा बाहर का सुख लगता है, लेकिन जब विवेकवान संत सदगुरु मिलते हैं तब वो भूल का परिचय दिलाते हैं कि जहाँ जहाँ तुम सुख खोज रहे हो वो सुख उख नहीं है, वहाँ हमारे भूल और भ्रम से है।
तो क्या फिर खाना पीना, नहाना धोना, कपड़ा पहनना, ये सब छोड़ दें? नहीं, छोड़ना नहीं है, ये मजबूरी है। देह का व्यवहार तो करना ही पड़ेगा, सबको देह का व्यवहार करना है, लेकिन व्यवहार करते हुए भी मोह नहीं करना है। और साधक को, शांति इच्छुक को तो जो अनावश्यक काम है वहाँ तो अपने मन को डुबाना ही नहीं है, लगाना ही नहीं है। राग रंग की बातें और कहीं भी अनावश्यक खेल तमाशे देखना, नाच नाटक देखना, हंसी मजाक करना, विवाद कलह में पड़ना, गलत खान पान, दुर्व्यसन करना, ये सब तो कुछ करना ही नहीं है। लेकिन शरीर निर्वाह वाली क्रियाएं तो करना ही पड़ेगा। खाना पड़ेगा, बिस्तर पर सोना पड़ेगा। नहीं बिस्तर पर सोएंगे, ज़मीन पर ही कुछ बोरा बिछा के सोना पड़ेगा। कुछ अनुकूलता तो चाहिए, अनुकूल तो बना करके ही रहना पड़ेगा। अनुकूलताओं से पूरी तरह अपने आप को हटाया नहीं जा सकता। कोई पलंग पर ना सोवे, ज़मीन पर सोवे, तो ज़मीन पर तो सादा नहीं सोएगा, कुछ बिछाना पड़ेगा। बहुत मोटा बढ़िया कोमल गद्दा ना बिछावे तो चादर बिछाना पड़ेगा। ना चादर बिछावे तो कंकड़ पर तो नहीं सोएगा, कंकड़ तो बुहारेगा ही। कंकड़ बुहारना ही एक अनुकूलता हो गई। और कोई कंकड़ पर भी सोने लग जाए तो कांटा पर तो नहीं सोएगा। और कोई कांटे पर भी सोने के लिए थोड़ा सा आदत बना ले, आग पर तो नहीं सोएगा। तो आग की अपेक्षा कांटा अनुकूल ही है, और कांटे की अपेक्षा कंकड़ अनुकूल है, कंकड़ की अपेक्षा फर्श अनुकूल है। है कुछ ना कुछ अनुकूलता। तो यहाँ पर अनुकूलताओं को पूरी तरह से छोड़ा ही नहीं जा सकता। लेकिन हाँ, अनुकूलता के मोह को छोड़ना है। मोह दुखदाई है। जहाँ जैसे संयोग पड़ता है, जहाँ जैसे सुविधा अवसर बनता है, वहाँ रह लो। अमुक जगह, अमुक खान पान, अमुक परिस्थिति, अमुक लोग, अमुक पहना ओढ़ाव के ही हम प्रेमी बन जाएं, उसके बिना हम जी ना सकें, बेचैन होने लग जाएं, ये ठीक नहीं है।
आत्म अनुभव करने वाला, आत्मज्ञान के पथ पर चलने वाला सारे दृश्य को जब अपने से अलग मानता है, है ऐसा, तो फिर काहे को दृश्यों में चिपकना। दृश्य और दृष्टा के भेद को सब समय समझते चलना है। मैं दृश्य नहीं हूँ, दृष्टा हूँ, और दृष्टा समस्त अनुकूल प्रतिकूल से परे है। अब जब तक शरीर है प्रतिकूलताओं में नहीं जिया जा सकता, थोड़ी देर के लिए उसको जिया जा सकता है। कुल मिलाकर के अंततः अनुकूल वातावरण में ही व्यवहार परमार्थ की साधना की जा सकती है, लेकिन उसमें भी निर्मोह होकर, अनासक्त होकर, कामनाओं का त्याग करके। और मन की शांति चाहने वाले को इच्छाओं पर कंट्रोल होना चाहिए। इच्छाएं समुद्र की तरह हैं। मन सायर मनसा लहरी, बूढ़े बहुत अचेत, कहीं Kabir ते बाँची हैं जाके हृदय विवेक। मन सायर है, सायर माने समुद्र, मन समुद्र है। इच्छाओं की तरंगें उसमें उठ रही हैं, हरदम कोई ना कोई इच्छा उठती है, ये चाहिए वो चाहिए, ऐसा वैसा, नहीं चाहिए तो भी आद, ये मन की आदत है कुछ सोचते रहना। जलयान, थलयान, वायुयान, ये सब यान हैं और अपने अपने पथ पर चलते हैं। जलयान जल के पथ पर चलता है, छोटे और बड़े अनेक प्रकार के जलयान होते हैं और वो जल के पथ पर ही चलते हैं। नौकाएं, बड़ी बड़ी जहाज, वो नदी में, समुद्र में चलते हैं। वो अपने पथ पर चलेंगे, उनको सड़क पर चलाना चाहेंगे तो नहीं चल पाएंगे, नाव सड़क पर थोड़े चलेगी। थलयान कुछ होते हैं, गाड़ी, मोटर, मोटरसाइकिल, अनेक प्रकार की छोटी बड़ी गाड़ियाँ, ये थल पर चलेंगे, सड़क पर चलेंगे, इनको जल पर नहीं चलाया जा सकता। वायुयान है, वायु के पथ पर चलता है, उनको सड़क पर नहीं चलाया जा सकता, और थोड़ा मोड़ा चला भी लेंगे तो उससे यात्रा या मंजिल नहीं तय की जा सकती। उसको जल के पथ पर नहीं चलाया जा सकता, वायु के पथ पर ही वो चलेगी। ये मन भी एक यान है, ये सब समय जीव को यहाँ से वहाँ, वहाँ से वहाँ भटकाता है।
और ये मन किस पथ पर चलता है? संकल्पों के पथ पर चलता है, कहीं जाता होता नहीं है। जलयान, थलयान, वायुयान बहुत स्थूल चीज है और मन बहुत सूक्ष्म है और ये संकल्प विकल्पों के पथ पर चलता है। और संकल्प विकल्पों को नियंत्रित करना, पवित्र करना, त्याग करना, यही साधना है। और जितना जितना हमारी सजगता बढ़ेगी उतना उतना पवित्रता बढ़ती जाएगी, उतनी उतनी हमारी साधना मजबूत होती जाएगी। इसके लिए ये Dhyan Shivir का आयोजन है। इसमें विशेष ढंग से अभ्यास स्वयं का करके और सत्संग को सुन करके किया जाए। स्वयं में मन पर साधना का अभ्यास करें और सत्संग द्वारा जो इधर से विचार कुछ दिया जाता है उसके माध्यम से वो सावधानी लावें और सात दिनों तक बाहर से अपने मन को काट करके पूरी तरह से इसका अभ्यास किया जाए और फिर ये अभ्यास का संस्कार बनेगा। ऐसा नहीं है कि बस सात दिन में आप पूरी तरह से मन को जीत लेंगे और फिर संकल्पातीत होकर के आपका जीवन बीतेगा, ऐसा नहीं है। हाँ, एक विचार मिलेगा और उसी का जब अभ्यास करेंगे तो काफ़ी एक फाका रास्ता खुलेगा और घर में फिर इसी का अभ्यास करते रहेंगे तो और साफ होता जाएगा और बराबर करते रहेंगे तो एक दिन ऐसा आएगा कि आप पूरी तरह से संकल्पों को जीत करके भी जीवन जी सकेंगे। तो ये मन हमारा समुद्र की तरह है। समुद्र, समुद्र में जैसे अथाह जल राशि भरी होती है। समुद्र एक भौतिक चीज़ है, जड़ है, उस जल राशि का अंत नहीं किया जा सकता, उसको नापा नहीं जा सकता, उसको खाली नहीं किया जा सकता है। वो हमारा बनाया हुआ भी नहीं है, वो प्राकृतिक है। लेकिन जो हमारे अंदर संकल्पों का, इच्छाओं, कामनाओं का जल भरा हुआ है, ये हमारा बनाया हुआ है। इसको खाली किया जा सकता है, इसको उलीचा जा सकता है, लेकिन साधना जब करेंगे तब। और इस समुद्र के पार ही हमारी मंजिल है। और जितनी मजबूती से हम इसको तैरना सीखेंगे, संकल्पों, इच्छाओं के जल को जब पार कर जाएंगे तब हमारी वो मंजिल मिलेगी।
नहीं तो इच्छाओं में ही ये जीव भटकता रहता है और दृश्यों के संकल्प विकल्प उठा करके संस्कार बनाएगा और संस्कार फिर हमारे अचेतन मन में स्थित होते जाते हैं और वो अचेतन मन में स्थित संस्कार ही जीव को पुनर्जन्म में, गमनागमन में ले जाते हैं। एक बहुत बड़ा विज्ञान है। जैसे कोई फैक्ट्री होती है, मशीन चलती है, एक तरफ से कच्चा माल जाता है और उसकी पेराई होती है, तेल निकलता है, एक तरफ खली निकलती है, फिल्टर होकर के बाहर आता है, या धान की कुटाई होती है, गेहूं की पिसाई होती है, या और भी कोई चीज़ बनता है, तो एक सिस्टम से सब चलता है और एक तरफ से जाता है, काम होता है और तैयार होता है माल, एक तरफ गिरता जाता है, पैकिंग होती जाती है और स्टॉक होता जाता है। ऐसे हमारा शरीर भी एक बहुत बड़ा संयंत्र है, एक बहुत बड़ा विज्ञान है, बहुत बड़ी फैक्ट्री है। इसमें भी जैसे हम सिस्टम दे देते हैं, जैसे इसको कमांड दे देते हैं, वैसे ये काम करने लगता है। तो ज्ञान विचार का हमें कमांड देना चाहिए और ये कमांड नहीं देंगे तो फिर इच्छाओं, कामनाओं का, राग द्वेष का, मनोविकारों का, आसक्ति मोह का अपने आप कमांड लग जाएगा। सकारात्मक काम को सजगतापूर्वक स्वयं करना पड़ता है, नकारात्मक काम को नहीं करना पड़ता, वो हो जाता है, अपने आप हो जाता है। घर में सफाई करने के लिए झाड़ू उठा करके पूरे घर में लगाना पड़ेगा, समय देना पड़ेगा, थकना पड़ेगा, मेहनत लगेगी, पोछा भी लगाना पड़ेगा अगर और उसे साफ क्लीन करना है तो पोछा लगाना पड़ेगा, करना पड़ा ना। लेकिन धूल लाने के लिए, गंदगी लाने आने के लिए, कचरा आने के लिए कितना प्रयास किया गया है। बिना प्रयास किए, बिना मेहनत किए अपने आप वो आ गई है। ऐसे खेत में फसल को बढ़िया रखने के लिए उसकी निराई गुड़ाई करना पड़ता है, कटाई छटाई करना पड़ता है, दवाई डालना पड़ता है, खाद पानी उसकी देखरेख बहुत सावधानी के बाद तब धान की, गेहूं की, आलू की, गन्ने की फसल होती है।
और उसको बिगड़ने के लिए कुछ नहीं करना है, लापरवाह हो जाइए, घास अपने आप आ जाएगी और रोग अपने आप आ जाएंगे, पशु अपने आप आए के आकर के चर जाएंगे, पानी नहीं देंगे अपने आप वो सूख जाएगी, कुछ नहीं होना है। ठीक ऐसे ही हमारे मन की दशा है। इसको जितना हम सजगता पूर्वक जिएंगे, इसमें अगर शांति, कल्याण, प्रसन्नता, आनंद चाहते हैं तो संयम, नियम, त्याग, अनासक्ति, ध्यान, चिंतन का श्रम करना पड़ेगा। अपने मन में झाड़ू लगाते रहना पड़ेगा। जो तू साचा बानिया साची हाट लगाओ, अंदर झाड़ू देई के कूड़ा दूरी बहाओ। सदगुरु Kabir कहते हैं, अगर तू ज्ञान का सच्चा व्यापारी है तो सच्ची हाट लगा, क्या झूठ मूठ का बाजार लगाए बैठा है। सांची हाट लगाओ। हर इंसान व्यापारी है, वो कुछ चीज़ देता है दूसरों को, कुछ चीज़ लेता है। व्यापारी भी तो यही करता है, वो कहीं से सामान लाता है और कहीं किसी को देता है और उसी में उसका लाभ होता रहता है। ऐसे हम लोग भी हैं। ज्ञान का व्यापार करें। हमें संतों, साधकों, गुरुजनों, सत्सिद्धांतों से, सत्संग से ज्ञान का सौदा लेते रहना चाहिए और अपने अंदर उसको आत्मसात करके उचित मूल्य दर पर दूसरों को भी उसको देते रहना चाहिए। बिना उसका लाभ कमाए अगर हम देते रहेंगे तो कोई फ़ायदा नहीं मिलेगा। लाभ उसका मिलना चाहिए। और लाभ यही है कि ज्ञान को ले लें गुरुजनों से, संतों से, और अपने जीवन में उसको पचाएं। वैसी साधना, वैसे संयम और वैसे मन तथा इंद्रियों में उन नियमों को लागू किया जाए तो ये उसका लाभ मिल गया। और फिर जब ज़रूरत पड़ जाए जहाँ, तो दूसरों में भी देते रहें। तो ये है ज्ञान का व्यापार। अंदर झाड़ू दे के, अंदर में झाड़ू लगाते रहो, सजगता का, सावधानी का, निरख परख करते रहें अंदर। जितना अंदर झाड़ू लगाते रहेंगे तो निर, निरर्थक चीज़ें अंदर नहीं जमने पाएगी, कूड़ा कचरा नहीं इकट्ठे होने पाएगा। और दूर को कूड़ा फेंको। कोई दुकानदार होता है या आप लोग ही घर में झाड़ू लगाते हैं तो कचरा जो निकलता है, कचरा को कहाँ डालते हैं? झाड़ू लगा करके क्या कचड़े को फिर ले जाके दरवाजे पर डाल देते हैं? नहीं, दूर कहीं कूड़े में फेंक आते हैं, ऐसी जगह कि फिर वो लौट करके ना आ सके, उड़ करके ना आ सके। साहब कहते हैं कूड़ा दूर बहाओ, दूर फेंकाओ। हमारे ही जीवन में जो दोष हैं, दुर्गुण हैं, इनको भी निकालना है। इच्छाएं, कामनाएं हैं, राग द्वेष हैं, इनको निकालना है और दूर फेंकने के लिए जाएं, निकालते रहें, फेंकते रहें। दूर फेंकने का मतलब है दृढ़ संकल्प, नहीं आने देना है, अब नहीं चाहिए मुझे अब ये आदतें, ये स्वभाव, ये संकल्प विकल्प, ये आसक्ति मोह नहीं चाहिए। मन की मजबूती ही साधना है, और क्या साधना है? जो नहीं चाहिए उसको त्यागते रहें। वो गांधी जी की बात यहीं पर याद आती है। एक बार एक पत्रकार ने गांधी जी से पूछा था कि बापूजी, आप देखने में कोई बहुत सुंदर नहीं हैं, कोई बहुत वो अनोखे विलक्षण रूप वाले थोड़े थे, सहज थे, कुरूप भी नहीं थे बहुत, लेकिन बहुत सुंदर नहीं थे। तो आप देखने में बहुत सुंदर नहीं हैं और आप कोई बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे बहुत बड़े विद्वान भी नहीं हैं, बैरिस्ट्री पढ़े हुए हैं। इंग्लैंड में जा कर के उन्होंने बैरिस्ट्री पढ़ा था, वकालत। भारत में जो पढ़ते हैं उसे वकालत कहा जाता है, इंग्लैंड में जो पढ़ते हैं उसे बैरिस्ट्री कहा जाता है। अब भारत में बहुत वकालत पढ़े हुए घूम रहे हैं, वही गांधी जी भी पढ़े थे। और आपके भाषण में भी कोई बहुत बड़ी कलाबाजी नहीं है, लेकिन बापूजी आप ये बताइए कि क्या खूबी है आप में कि जो भारत की जनता आपके लिए लट्टू है। आप जहाँ जाते हैं हजारों हजारों की भीड़, लाखों की भीड़ इकट्ठी हो जाती है। बापूजी ने कहा था कि मेरे में क्या खूबी है ये तो मैं ज़्यादा नहीं जानता, हाँ एक बात जानता हूँ कि जिस चीज़ को मैं गलत समझ लेता हूँ उसको त्यागने के लिए कमर कस लेता हूँ, और जिस चीज़ को मैं सही समझ लेता हूँ उसको अपनाने के लिए प्राण प्रण से लग जाता हूँ। अब इस खूबी से बढ़कर के और क्या हो सकता है बड़ी बात।
यही बहुत बड़ी चीज़ है और अक्सर हम लोग यही नहीं कर पाते हैं। गलती को गलती समझ करके हम त्याग नहीं पाते और अच्छाई को अच्छाई समझ करके उसको अपना नहीं पाते हैं। इसलिए हम ना इधर के रह जाते हैं ना उधर के। जानने में कमी नहीं है हमारे, हर इंसान के पास बहुत ज्ञान होता है। कहा जाता है कि दो बुद्धि है और लोग यही मानते हैं कि डेढ़ बुद्धि हमारे पास है और आधी बुद्धि में पूरी दुनिया के लोग हैं। इतना बड़ा हमें बुद्धि का गर्व होता है। हर बात पर हम कमेंट्स कर देते हैं, ये ऐसे नहीं होना चाहिए, ये ऐसे होना चाहिए, ये अच्छे नहीं हैं, इनको ऐसे करना चाहिए, इनको ऐसे बोलना चाहिए। तो यही भाव तो है कि हमारे पास ज़्यादा बुद्धि है, इनके पास तो कुछ नहीं है। आधी बुद्धि में दुनिया के लोग हैं, डेढ़ हमारे पास है। लेकिन अगर हम दुखी हो रहे हैं, अगर हम चंचल हो रहे हैं, अशांत हो रहे हैं, मानसिक जलन में व्यथित हैं, तो कहाँ डेढ़ बुद्धि है? कुछ भी नहीं है। बुद्धि की निशानी यह है कि हम हर हाल में प्रसन्न रहें, हर हाल में प्रसन्न रहें। सुखी रहने भर के लिए सबके पास बहुत सामग्री है। सुखी रहने के लिए इतनी बड़ी बिल्डिंग, इतना बड़ा घर, इतनी बड़ी संपत्ति, इतनी ज़मीन, इतने रुपए, ऐसा खाना पीना, ऐसा कपड़ा, इतने लंबे चौड़े हम हो जाएं, इतना पढ़े लिखे हो जाएं, इतने बाल बच्चे हों हमारे, तब हम सुखी होंगे, ऐसी कोई बात नहीं है। ऐसा व्यर्थ की चीज़ें हैं। इन सबसे और सुख से कोई संबंध ही नहीं है। हाँ, अगर ये सब हों भी और जीना आता है हमें, सावधानी है, सद्बुद्धि है, तो इनमें के रहते हुए भी हम सुखी हो सकते हैं। कोई गलत चीज़ नहीं है, ठीक है। है कोई चीज़ तो उसको फेंक कहाँ देंगे, छोड़ कैसे देंगे? और इन्हीं में जिया जाए और सही ढंग से जीना आ जाए तो इनके रहते हुए भी सुखी रहा जा सकता है। और जीना आ रहा है, इसका मतलब है वो निष्काम है, अनासक्त है, निष्प्रेह रह रहा है, तो यही जीने का तरीका है। चीज़ों के रहते हुए, लोगों के रहते हुए और योग्यताओं के रहते हुए भी उसका अभिमान ना होना, उसका गर्व ना होना, उसमें मैंपन का भाव ना होना, यही है सुखी रहने का तरीका। मैंपन, चीज़ों के लिए मैंपन नहीं होना चाहिए, अपने आप के लिए तो होना ही चाहिए। मैं यहाँ हूँ, ये बोध बना रहे। मैं दृश्यों से, शरीर से, प्राणी पदार्थों से, पदाधिकार से, उम्र, रूप, रंग से अलग अविनाशी आत्मा हूँ। ये आत्मभाव है, ये मैंपन है, यह तो होना ही चाहिए। लेकिन मैं धनवान हूँ, मैं बुद्धिमान हूँ और मैं विद्वान हूँ, मेरे में ये है वो है, मैं मेरे में ऐसे रूप सौंदर्य है, ये सब माइक है, आज है कल नहीं रहेगा। अनेक कारण से ये मिले हैं और वो कारण आजकल में समाप्त हो जाएंगे, सब इधर उधर तितर बितर हो जाएंगे। ये सारी योग्यताएं छिन्न भिन्न हो जाने वाली हैं। इसलिए इन बाहर की भूमिकाओं में हमें नहीं डूबना चाहिए। बाहर के सारे जो हमारे सुख शांति के कारण हैं, उन कारणों का निष्काम भाव से लाभ ले लिया जाए और उसका अभिमान ना हो और लाभ लेकर के अपने आप में लौटना है। तो मैं कह रहा था कि कोई भी चीज़ की भूमिका होती है, बिना भूमिका के ना गन्ना हो सकता है, ना धान हो सकता है, ना कपास हो सकती है, और ना गेहूं, ना मूली गाजर, कोई भी चीज़ नहीं हो सकती है। इसी प्रकार ध्यान के लिए भी भूमिका चाहिए, वैसी संगत चाहिए, वैसे तैयारी चाहिए, वैसे खान पान चाहिए और वैसे सदग्रंथ अध्ययन चाहिए। मोबाइल है आपके पास तो वैसे ही मोबाइल से भी आप चीज़ों को ग्रहण करें, उल्टा ना चलें। उल्टा करने से काम बिगड़ता है। अक्सर लोग जो सुविधाएं हैं, जो चीज़ें हैं, उसके विपरीत चल करके अपने को और दुखी बना लेते हैं, भटका लेते हैं, चंचल बना लेते हैं। सही दिशा में काम होना चाहिए। साधना का हमारा जो क्रम है, धीरे धीरे ही करें, लेकिन सही दिशा में करें। कोई व्यक्ति गाड़ी से जा रहा हो, गाड़ी तेज भी हो, चल रहा हो, लेकिन उल्टी दिशा में चल रहा हो तो क्या मंजिल पहुंच जाएगा? उल्टी दिशा में भी ना चल रहा हो, सीधी चल रहा हो, लेकिन अब तेल गाड़ी का ख़त्म होने वाला है और रुकने का नाम नहीं लेता कहीं। साथी ने कहा कि भाई तेल भरा ले, कहा नहीं नहीं, हमारे पास समय कहाँ है, तेल ना भरावे और चलता रहे तो अचानक कहीं बीच में रुकना पड़ेगा, ना चल पाएंगे और ना वहाँ बैठे रह पाएंगे, काम नहीं बनेगा। तो जल्दी पहुँचने के लिए भी कहीं रुकना पड़ता है। तो इसी प्रकार मंजिल पहुँचने के लिए रुकना पड़ेगा, और ये रुकना यही है, कल्याण की मंजिल पहुँचने के लिए ये Dhyan Shivir की जो साधना है या अपने अपने घरों में बैठ कर के जो ध्यान किया जाता है, यही है तेल भराना, गाड़ी में तेल भरना। जब तेल आप बराबर भरते रहेंगे तो गाड़ी चलती रहेगी। शरीर में तेल भरने के लिए तो सबको चिंता होती है, दो दो नहीं, तीन तीन, चार चार बार भी वो खुराक डाला जाता है, अच्छी अच्छी खुराक। लेकिन मन में शांति बनी रहे, प्रसन्नता बनी रहे, कल्याण का काम होता रहे, दोष मिटते रहें, इसके लिए कोई पावर चार्जिंग ही नहीं, कोई खुराक ही नहीं लिया जाता। सबको इसकी खुराक लेते रहना चाहिए। सत्संग में जा जा करके, संतों के पास बैठ करके, ग्रंथों को पढ़ करके, एकांत में बैठकर चिंतन मनन करके, मनोनिग्रह करके अपनी खुराक को कमाना चाहिए, इकट्ठा करना चाहिए। ये भजन करने के अनेक तरीके हैं। सदगुरु श्री प्रेम साहेब जी ने कहा है एक बार चर्चा करते हुए गुरुदेव जी से कि साधना के अनेक तरीके हैं, इस मन को घेर करके बस में करना पड़ता है। जैसे जंगल में कोई एक ही तरफ से शिकार करे, शिकारी को पकड़ना चाहे तो नहीं, कई लोग कई तरफ से कई तरीके से घेरा डालते हैं, हथियार लेकर के, बाजा बजा करके, आग लगा करके, आवाज़ हल्ला गुल्ला करके, तब उसको घेर करके पकड़ते हैं। ऐसे ये मन एक शिकार है और इसको पकड़ना है, मारना है। और मन को मारना बहुत बड़ा पुण्य है। जीवों को नहीं, प्राणियों को नहीं मारना है, मन को मारना एक पुण्य है। और मन को मारने के लिए घेरा डालना पड़ेगा, अनेक तरीके से घेरा डालो। कभी सदग्रंथ पढ़ करके, मन लगा करके खूब सदग्रंथ पढ़ें, तो कभी भजन को गायन करके मन लगा करके ज्ञान की बातों को भावपूर्वक गाइए, मनन करते हुए देखिए उसमें से अमृत रस निकलेगा। गाने का नहीं केवल लय, बल्कि उसका भाव समझते हुए डूब करके।
तो कभी सत्संग की चर्चा करके जो ज्ञानवान बोध वैराग्य संपन्न संत गुरुजन हो या कोई सज्जन ही हो, उनसे ज्ञान विवेक विचार की, जड़ चेतन की निर्णय चर्चा किया जाए और निर्णय चर्चा में तद्गत हुआ जाए, तब उसमें से सार निकलेगा। तो कभी चिंतन करके एकांत में बैठ जाइए और देखिए, चिंतन कीजिए कि दस साल पहले मेरे अंदर जो दोष थे, जो क्रोध करने की आदत थी, लोभ करने की आदत थी, मोह करने की आदत थी, क्या आज भी वैसे ही है? बढ़ी है या घटी है? अगर बढ़ी है तो दुख की बात है, अफसोस करना चाहिए, ऐसा क्यों? ऐसा मैं प्रघटनन की ओर चलूं, गिरावट की ओर चलूं, ये तो मेरी बहुत बड़ी हानि है और मेरे से ऐसा हो जाए ये उचित नहीं है। अपने में लज्जा होनी चाहिए, शर्म होनी चाहिए कि मेरे से ऐसे गिरावट की ओर, मैं दोष दुर्गुणों, इच्छाओं, कामनाओं की ओर नीचे की ओर चलूं, अपने में सुधार न ला सकूं, ये मेरे लिए लज्जा की बात है। मुझे तो लोग भक्त कहते हैं, मुझे तो लोग सत्संगी कहते हैं, साधक कहते हैं, संत कहते हैं, साहेब कहते हैं, गुरुजी भी कहते हैं, और मैं ऐसे रहूं। तो अपने मन में इस तरह से चिंतन करना चाहिए। ये मन को पकड़ने का बड़ा ज़बरदस्त तरीका है। अब अगर सुधार आया है तो खुशी होनी चाहिए कि चलो बहुत अच्छा है, उन्नति हुई है। अपने मन को ही धन्यवाद दें और धन्यवाद दे करके वहीं रुक ना जाएं, उसको उत्साहित करें, चलो इतना तुम्हारा काम हुआ है और आगे चलो, अभी बहुत लंबा सफ़र है, काम करना है अभी। उसको उतना उत्साहित कर दीजिए, वो बल इकट्ठा हो जाएगा और फिर उस बल से और वर्तमान का बल जोड़ करके और आगे बढ़िए। पूर्व में आपने जो कमाया है वह बल लेकर और वर्तमान में भी पुरुषार्थ लगा करके और आगे बढ़िए। जब और आगे बढ़ेंगे तो फिर आपकी कमाई होगी और ज़्यादा से ज़्यादा फिर और आगे बढ़ सकेंगे। इस प्रकार से यह भी एक बहुत तरीका बढ़िया है। ध्यान करना, ध्यान में बैठें, ये तो एक अंतिम बात है। ध्यान में बैठ करके संकल्पों को पूरी तरह से त्यागा जाए और ये बहुत अभ्यास, साधना, संयम, त्याग, गुरु भक्ति का ये फल है। एक तरीका और है, मरण भावना।
कोई नहीं बैठ सकता है देर तक, कमर में दर्द होने लगती है या और कोई दिक्कत है, सोने का समय है तो लेट जाइए, शरीर को ढीला छोड़ दीजिए, एकदम अपने आप को ढीला, शांत, और सोचिए कि शरीर अब छूट गया है, ये पड़ा हुआ है, इसके ऊपर लोगों ने मिट्टी डाल दिया है, अब ये फूल आया है, ये मेरा थोड़े है, ये होना ही है आजकल में। इसको लोग मिट्टी में दबा दिए हैं, आग में रख दिए हैं, जल गया है, राख हो गया है, राख उड़ गई है, कोई चिन्ह भी नहीं रह गया है। ये कोई अनहोनी घटना नहीं है, यही तो हो रहा है रात दिन, हमारे साथ भी यही होगा। इसलिए अंत दशा लिए आदि में सोई सांच वैराग, सो सुखिया तिहुलोक में जाको निश्चय त्याग। ये मन को मारने का बहुत कारगर तरीका है। और कोई चीज़ समाप्त हो जाए तो हमारा मन नहीं मरता है, अभिमान बना रहता है। धन नष्ट हो जाए तो भी अभिमान पूरा नहीं टूटता है। संगी साथी अगर बिछुड़ जाएं तो भी उतना अभिमान नहीं टूटता है। पद छूट जाए तो भी नहीं छूटता है। लेकिन हमारा शरीर ही असमर्थ हो करके दर्द से कराहता हुआ जब मुंह के बल गिरता है कभी, तब सारा अभिमान भारा करके गिर पड़ता है और फिर कुछ अच्छा नहीं लगता है। फिर बड़े बड़े कहलाने वाले भी निढाल हो जाते हैं। तो मरण भावना करें, और मरण भावना से भी मन को स्वस्थ किया जाता है, और ऐसा करने से मन शांत होता है। ये भूमिका तैयार करना है। तो साधक को मन को स्वस्थ करने के लिए ये अनेक प्रकार की साधनाओं को अपनाना चाहिए और मन को घेर घेर करके पकड़ना चाहिए। मेरा लक्ष्य मन को प्रसन्न रखना, निश्चिंत निर्भय रखना, बस यही लक्ष्य होना चाहिए। लोगों का अपना अपना शौक होता है। किसी का शौक होता है अच्छा अच्छा कपड़ा पहनने का, किसी का शौक होता है कि साहब मुझे खाने का शौक है, बढ़िया बढ़िया स्वादिष्ट मीठी चीज़ें, खट्टी चीज़ें, नमकीन की चीज़ें, वहाँ वहाँ अमुक अमुक होटल का। एक नेताजी थे, राजेंद्र शुक्ल छत्तीसगढ़ बिलासपुर के थे, वो कभी मध्य प्रदेश के विधानसभा अध्यक्ष भी थे और छत्तीसगढ़ जब हुआ तो वहाँ के भी विधानसभा अध्यक्ष बने थे। बड़े दिग्गज, लंबे चौड़े मोटे गोरे गोरे रहें। जब उनसे संपर्क हुआ था उनकी उम्र करीब पचहत्तर छिहत्तर की हो गई थी। उनका बेटा भी अनिल जी नाम था, वो भी बड़ा मंत्री था। उनकी बहू ने एक बार कहा गुरुदेव जी से कि साहब हमारे ससुर जी को मिठाई खाने का बड़ा शौक़ है, और इनसे पूछ लीजिए किस शहर में कौन सी मिठाई फेमस है, सब पता है, और अमुक अमुक शहर से वो अमुक अमुक मिठाई मंगवाते रहते हैं। तो मिठाई खाने का किसी किसी का शौक़ होता है, किसी को घर का शौक़ होता है, तो किसी का और किसी ढंग से गाड़ी का, मोबाइल का और चेहरा सजाने का शौक़। ये सारा शौक़ एक दिन बिखर जाता है। कितना दिन ये शौक़ पूरा कर पाएंगे? मन को प्रसन्न स्वस्थ रखने का शौक़ होना चाहिए। आप निश्चिंत रहें, निर्भय रहें, प्रसन्न रहें, ये सबसे बड़ा शौक़ है। और यह शौक़ अगर आप पूरा कर रहे हैं तो जीवन लक्ष्य को प्राप्त आपने कर लिया, मानव जीवन आपका सफल, और ये बहुत बड़ा काम है। इसलिए शौक़ से यह शौक़ पूरा करें कि हमारा मन प्रसन्न रहे। और मन पूरी तरह से प्रसन्न तब होता है जब इच्छाएं, कामनाएं, वासनाओं का दाब ना रहे हमारे ऊपर। लोगों का दाब जैसे रहता है किसी के ऊपर तो वे प्रसन्न नहीं रह पाते और बेचारे बुझे बुझे रहते हैं, परवशता महसूस करते हैं। इसी प्रकार लोगों का दाब तो हमारे पास नहीं है, मन का दाब है। सबसे बड़ा तो मन का दाब है, इच्छाओं, कामनाओं, वासनाओं का दाब है। रात दिन आदमी उन्हीं से नोचा जा रहा है, तो कहाँ से प्रसन्न रहेगा? इसलिए ये हमारे अधिकार में है, सारी आसक्ति को, सारी वासनाओं को त्याग किया जाए और प्रसन्न होकर के साधना का काम हो, मनोविकारों का अंत हो और आत्मस्थिति हो। थोड़ी देर दो मिनट के लिए बैठें। अहं शुद्ध चैतन्य ज्ञानस्वरूपम् अजराहम अमराहम अखंडम अनूपम अहं शुद्ध चैतन्य ज्ञानस्वरूपम्। अजराहम अमराहम अखंडम अनुपम। अहं शुद्ध चैतन्य ज्ञानस्वरूपम। अजराहम अमराहम अखंडम अनुपम। मैं शुद्ध चैतन्य ज्ञान स्वरूप हूँ। मैं मैं का मतलब ये मैं शब्द बहुत महत्वपूर्ण है। दुनिया में बस एक ही शब्द सबसे ज़्यादा प्यारा है, मैं। मैं एक नाम है जगत पियारा। सदगुरु Kabir ने कहा है, एक काल सकल संसारा, एक नाम है जगत पियारा। एक नाम वही है मैं। और इस मंत्र में प्रथम आया है अहम। अहम शुद्ध चैतन्य ज्ञान स्वरूपम। मैं शुद्ध चेतन हूँ, मेरे में कोई मिलावट नहीं है, न जड़ का, न अन्य और किसी चीज़ का, न दूसरे चेतन जीवों का। मैं अपने आप असंग शुद्ध हूँ, चेतन हूँ और ज्ञान स्वरूप हूँ, अजर हूँ। अजर का मतलब ना जीर्ण होने वाला, ना टूटने फटने वाला, ना पुराना होने वाला। अखंड हूँ, मेरा खंड भी नहीं हो सकता। अनुपम, विलक्षण, सबसे विलक्षण हूँ। मिट्टी से, पानी से, आग से, हवा से मेरे तुलना किसी से की ही नहीं जा सकती। पूरा विलक्षण, अनुपम। ऐसा जो मेरा स्वरूप है वो कितना प्यारा है, कितना दिव्य है। उस अपने अखंड अविनाशी स्वरूप से प्रेम करें, यही भगवत प्राप्ति है। लोग कल्पना में भगवान के लिए जपते हैं और कल्पना में भाव विभोर होकर कहते हैं, हा हा हा, कैसा भगवान है। अरे भगवान अंदर बैठा है, आत्मदर्शन ही भगवान का दर्शन है। इसलिए अपनी आत्मा का बोध हो और उसी में ठहराव हो, इच्छाओं कामनाओं का अंत हो, बस यही भगवान, परमात्मा, ईश्वर, खुदा, गॉड का मिलन है। आत्म मिलन ही परमात्मा मिलन है।
साप्ताहिक Dhyan Shivir का आज ये प्रथम दिन, प्रथम दिन की दूसरी सभा अब समाप्त हो रही है। आप सब लोग अपने अपनी जगहों को जा सकते हैं। थोड़ी देर में अभी भोजन की घंटी बजेगी तो भोजन के लिए चलेंगे। और सब लोग मौन शांति का पालन करें और ध्यान का पूरा लाभ लेना है। उत्साहित होकर के बैठें, उत्साहित होकर के आवें, उत्साहित होकर के जाएं। अपनी अपनी जगहों में भी ध्यान का भाव बना रहे, वो खुमारी चढ़ी रहे। जैसे शराब पीने वाला शराब पिए रहता है तब तो नशे में रहता ही है, जब शराब नहीं पिए रहता है तब भी उसकी याद में वो रहता है और उसके लिए जुगाड़ खोजता रहता है, कब कहाँ से कैसे कितना किससे मिले। ऐसे हमें ध्यान की खुमारी चढ़ी रहे, बस फिर देखो कितना आनंद आएगा। बस साहेब बंदगी।